हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल NRG अड्डा 07 में। पहले चैनल का नाम नॉलेज अड्डा 07 था, लेकिन कुछ कारणों की वजह से मैंने उसे चेंज कर दिया है और अभी NRG अड्डा 07 कर दिया है। आज हम पढ़ेंगे gaban, Premchand जी के द्वारा है। ये आपका BA third semester का syllabus है आपका ये, जिसमें ये हिंदी गद्य है आपका। और हमने पहले ही दो चैप्टर पढ़ लिया है। पहला था आपका मुंशी प्रेमचंद्र जी का, मुंशी प्रेमचंद जी का था, और दूसरा है आपका जैनेन्द्र जी का पाजेब है, और मुंशी प्रेमचंद जी का है पंच परमेश्वर। तो मैंने पहले वीडियो अपलोड कर दी हैं दोनों, आप जाके एक बार चेक कर लेंगे वीडियो, जिसको भी syllabus चाहिए और चैप्टर चाहिए। इसके साथ हम स्टार्ट करते हैं। देखिए, gaban एक उपन्यास है जो कि प्रेमचंद जी के द्वारा एक फेमस उपन्यास है, और gaban का अर्थ होता है घपला या घोटाला करना। चलिए स्टार्ट करते हैं हम चैप्टर। उपन्यास सम्राट मुंशी प्रेमचंद का gaban उपन्यास एक यथार्थवादी रचना है। इसमें भारतीय समाज की मुख्य समस्या नारी के आभूषण, प्रेम व नवयुवकों की मौज मस्ती तथा विलासिता की प्रवृत्ति का वर्णन किया गया है। उपन्यास में दयानाथ के परिवार के इर्द गिर्द कथा वस्तु का ताना बाना बुना गया है। इसमें मैं आपको बताना चाहूँगी कि आपके पास दो क्वेश्चंस आते हैं, एक तो कहानी की तात्विक समीक्षा कीजिए और दूसरा आता है उपन्यास की कथावस्तु लिखिए। तो लास्ट ईयर जो क्वेश्चन पेपर आया था उसमें ये उपन्यास नहीं था, तो हो सकता है कि इस बार ये उपन्यास आ जाए, तो आप इसकी तैयारी कर लीजिएगा। तो उपन्यास में कोई समीक्षा नहीं करनी होती है, डायरेक्ट कथावस्तु लिखनी होती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि उपन्यास के प्रारंभ में दीनदयाल जो जमींदार के मुख्तियार हैं, उनकी पुत्री जालपा की बचपन की घटनाओं का चित्रण है। वह तीन भाइयों के मरने के बाद हुई थी, इसलिए बेटी की हर इच्छा पूरी करते थे। परिवार समृद्ध नहीं था, किंतु कोई आर्थिक तंगी नहीं थी। ऐसी स्थिति में जालपा बचपन में ही गहनों से खेलती थी। एक बार वर्षा ऋतु में झूले पर झूलती हुई गांव के स्त्रियों और लड़कियों के मध्य एक बिसाती आ पहुंचा। बिसाती मतलब सुनार जो होता है, सोने बेचता है। जालपा ने एक चंद्रहार पसंद करके माता से उसे खरीदने को कहा। माता के यह कहने पर कि 4 दिन में तो बिटिया को असली चंद्रहार मिल जाएगा, जालपा के चंद्रहार प्राप्त करने की लालसा उस समय और भी बलवती हो उठती है जब उसके पिता उसकी माता के लिए चंद्रहार लाते हैं। जालपा हार लेने की इच्छा व्यक्त करती है, लेकिन माता उससे संकेत में कह देती हैं कि तेरे लिए चंद्रहार ससुराल से आएगा। यह घटना जालपा के हृदय में चंद्रहार प्राप्त करने की लालसा और तीव्र प्रतीक्षा उत्पन्न कर देती है, यानी कि वो चाहती है कि मेरी शादी जो है जल्दी से जल्दी हो जाए और मुझे चंद्रहार मिल जाए। चंद्रहार मतलब गले का हार।
समय आने पर जालपा का विवाह दयानाथ के पुत्र रमानाथ से होना निश्चित हो गया। दयानाथ ईमानदार और सज्जन पुरुष थे। कचहरी में ऊपर की आमदनी की अनेक सुविधाएं रहते हुए भी वे अपने 50 रुपए के वेतन से संतुष्ट थे। किसी से रिश्वत लेना बहुत बुरा समझते थे। परिणामतः धन की कमी के कारण रामनाथ के 2 महीने बाद कॉलेज की पढ़ाई छोड़ देनी पड़ी। अपने पुरुषार्थ से पढ़ने की लगन उसमें ना थी, यानी कि खुद कमा के खुद पढ़ने की लगन उसमें नहीं थी। वह 2 साल से बेकार बैठा था और अपने मित्रों की चीज़ें मांगकर आनंद करता और शतरंज खेलने में व्यस्त रहता। दयानाथ अपने इस निकम्मे बेटे का रिश्ता लेने को बिल्कुल तैयार न थे, परंतु उनकी पत्नी जोगेश्वरी ने उन्हें जलपा वाला रिश्ता लेने को बेवश कर दिया। दीनदयाल दयानाथ की सज्जनता से बहुत प्रभावित थे। उन्होंने दयानाथ को 1000 रुपये टीके में दिए। दीनदयाल के टीके को देखकर 50 रुपये मासिक पाने वाले कचहरी के क्लर्क दयानाथ ने 3000 के गहने बनवा लिए। दयानाथ की आर्थिक स्थिति अच्छी न होने पर भी वे जेवर ऋण लेकर खरीद गए थे। बारात बड़ी धूमधाम से चढ़ी, फिर चंद्रहार न दिया जा सका। जालपा की चिर संचित चंद्रहार प्राप्त करने की लालसा पर भी पानी फिर गया और चंद्रहार के अभाव में जालपा व सहेलियों के लिए विवाह का कोई आनंद न रहा। एक सहेली शाहजादी ने जालपा को चंद्रहार प्राप्त करने के लिए पति के सामने मना करने का गुरु मंत्र सिखाया। दीनदयाल ने दयानाथ को विवाह में जितना रुपया दिया था वह सब नाच तमाशे नेक चारे में खर्च हो गया। अतः धन के अभाव में दयानाथ सर्राफ के रुपए ना चुका सके। इधर चंद्रहार न मिलने के कारण असंतुष्ट जालपा को संतुष्ट करने के लिए रमानाथ अपने धनवान होने की बड़ी बड़ी ढींगे मारने लगा और अपनी हैसियत को बढ़ाकर कहने लगा। 3 महीने बीतने पर एक दिन सर्राफ दयानाथ से अपने रुपए मांगने आया और यह वायदा कराकर ही हटा कि परसों रुपए की अदायगी हो जाएगी। ऋण को चुकाने के लिए दयानाथ, जोगेश्वरी और रमानाथ से परामर्श हुआ और दयानाथ ने यह निश्चय किया कि जालपा के कुछ गहने सर्राफ को लौटा दिए जाएं, परंतु रमानाथ जालपा से गहने मांगने के पक्ष में नहीं था, क्योंकि वह जालपा से पहले ही अपने धनी होने की बहुत ही यानी कि धनी होने की बात खूब बढ़ा चढ़ाकर कह चुका था और इस प्रकार गहने मांगने से उसकी पोल खुल जाती। ऐसी स्थिति में दयानाथ द्वारा छल किए जाने का विरोध करने पर भी रमानाथ जालपा के गहनों की चोरी करने की सोचता है। इसके लिए उसने भांग तथा मिठाई मंगवाई जिससे कि जालपा को रात्रि में नशे में चूर कर सके। अपनी योजना के अनुसार रमानाथ रात्रि में गहने चुराने का अवसर देखता रहा। जब जालपा प्रेमालाप करके सो गई तब रमानाथ चुपके से उसके गहने की संदूकची लेकर दयानाथ के पास पहुंचा। इसी बीच जालपा ने स्वप्न देखा। रमानाथ के पुनः लौटने पर जालपा के स्वप्न की बात कहते ही वह चिल्ला पड़ा, चोर चोर, और वह फिर सब चिल्ला उठे। यानी कि उसने देखा इधर इन लोगों ने प्लान बनाया उसके गहने चुराने के।
और इधर उसने स्वप्न देख लिया कि उसके गहने चोरी हो गए। इसका मतलब ये है कि उसको लगा कि मेरे गहने सच में चोरी हो गए हैं, तो और उसने बहुत ही उसको उस बात का दुख हुआ, लेकिन उसको ये पता ना चल सका कि उसके घर वाले ने ही उसके गहने चुराए हैं। क्योंकि वह बचपन से ही आभूषण प्रिय परिवार में पली थी, गहनों के चोरी में चले जाने पर वह खोई खोई सी रहने लगी। आभूषण चोरी होने के बाद रमानाथ नौकरी प्राप्त करने का प्रयत्न करने लगा। उसकी मित्रता रमेश नामक बाबू नाम के एक लिपिक से थी, जिसके सहयोग से रमानाथ को म्यूनिसिपैलिटी से चुंगी की नौकरी मिल गई। उसे 30 रुपये मासिक मिलता था। इसके अतिरिक्त कुछ ऊपर की आमदनी भी हो जाती थी। पति को नौकरी मिलते ही जालपा का स्वाभिमान सजग हो गया और उसे आशा हो गई कि शीघ्र ही उनके नए गहने आ जाएंगे। इसी बीच गहनों की चोरी की घटना सुनकर जालपा की माता ने अपना चंद्रहार उसके पास भेजा, किंतु जालपा के स्वाभिमान ने पति की कमाई में ही गहने लेने के उचित समझकर अपनी माता को हार लौटा दिए। रमानाथ ने अपनी नौकरी की आमदनी देखकर यह विश्वास हो गया कि जालपा के लिए शीघ्र ही गहने बनवा देगा, परंतु जब उसे जालपा द्वारा अपनी सहेलियों को लिखे पत्र से पता चला कि उसकी माँ गहनों के लिए कितनी व्याकुल है, तो उसने आभूषण उधार लेने का निश्चय किया। रमानाथ इससे पहले भी जालपा के लिए गहने लाने का विचार कर रहा था और उसने रमेश बाबू के घर जाकर उनके सम्मुख ऋण पर गहने खरीदने की बात की थी, पर रमेश बाबू के उपदेशों से वह खाली हाथ लौट आया था। अंत में रमानाथ ने गहने उधार लाने का निश्चय कर ही लिया। वह गंगू सर्राफ से गहने उधार ले आया, जिन्हें पाकर जालपा की खुशी का ठिकाना न रहा। रमानाथ के गहने की बात सारे सर्राफ में फैल गई। एक दिन दलाल चरणदास गहने लेकर रमानाथ के घर आ पहुंचा। जालपा की गलतफहमी के कारण कि इन गहनों के रुपए तो माता जी देंगी, 700 के दो गहने उधार ले लिए। इस प्रकार झूठी आन और संकोच के कारण रमानाथ के ऊपर 1300 रुपये से भी अधिक ऋण हो गया। उधार के बोझ के कारण रमानाथ प्रतिदिन चिंतित रहने लगा और जालपा गहनों के प्राप्त होते ही समाज में अपनी प्रतिष्ठा बढ़ाने के उद्देश्य से सहेलियों में घूमने लगी और उसने नए लोगों से मेल जोल बढ़ाना आरंभ कर दिया। सहेलियों के लिए धन, धान, लाइची, जलपान आदि का सारा व्यय जालपा द्वारा किया जाने लगा। रामनाथ जालपा के साथ सिनेमा आदि देखने जाने लगे। एक पार्टी में सम्मिलित होने के लिए एक बढ़िया साड़ी और एक घड़ी खरीद ली गई। रमानाथ और जालपा हाईकोर्ट में एक एडवोकेट के यहाँ पार्टी में गए। वहाँ जालपा का परिचय वकील साहब की पत्नी रतन से हो जाता है। रतन को जालपा के कंगन बहुत पसंद आते हैं और वह रमानाथ को वैसा ही कंगन बनवाने के लिए 600 रुपये पेशगी दे देती है। रमानाथ इन 600 रुपये को गंगू सराफ की दुकान पर अपने हिसाब में जमा कर देता है। इसके साथ ही वह गंगू सराफ को कंगन की नई जोड़ी बनाने को कहता है। गंगू ने पहले तो हाँ कर ली, पर धीरे धीरे इनकार कर दिया। पेशगी दिए बिना कंगन की जोड़ी बनाने को तैयार नहीं हुआ। रमानाथ इन सारी बातों को छिपाता रहा। रतन अपने कंगनों के लिए बराबर मांग करती रही, परंतु रमानाथ उनके बनने में देर का बहाना करके बात टालता रहा।
अंत में रतन को शंका हो गई और उसने कहा, यदि कंगन नहीं बनते तो मेरे रुपए वापस ला दो। रमानाथ रतन के रुपए चुकाने के लिए मित्रों से रुपए उधार मांगता है, पर रुपए नहीं मिल पाते। रमेश बाबू रमानाथ को समझाते भी हैं कि मित्रों से रुपए का व्यवहार मनमुटाव उत्पन्न कर देता है। रुपए लौटाने के लिए रतन द्वारा दी गई मोहलत का अंतिम दिन भी आ पहुंचा, किंतु रमानाथ 600 रुपये एकत्रित न कर सका। उसी समय दफ्तर में चुंगी के हिसाब में आए हुए 800 रुपये को देखकर उसे इस समस्या के समाधान का एक उपाय सूझा। खजांची के चले जाने के बाद 800 रुपये का थैली जो था वो घर ले आया। घर आकर उसने थैली जालपा को देते हुए कहा कि रतन के लिए रुपए लाया है। शाम को जब वो घूमने गया तो उसके पीछे रतन अपने पैसे लेने आई। जालपा ने 800 रुपये की थैली ज्यों की त्यों रतन को पकड़ा दी। रमानाथ जब घूमकर वापस आया तब उसे ज्ञात हुआ कि रतन को 800 रुपये की थैली दे दी गई है। वह उसे वापस लाने के लिए रतन के घर गया, पर संकोचवश नहीं ला सका। अब रमानाथ बड़ी मुश्किल में फंस गया। वह सोचने लगा, यदि कल रुपये खजाने में जमा न हुआ तो उसे गबन का मुकदमा चलेगा और उसे गिरफ्तार कर जेल में डाल दिया जाएगा। उसने सवेरे कहार भेजकर रतन से रुपए मंगवाने का प्रयत्न किया, पर रतन ने थैली से अधिक अर्थात 200 रुपये ही भेजे। जालपा को रुपए मंगवाने का पता चल गया। रमानाथ को इतनी जल्दी ही रुपए मंगवाने के लिए कोसते हुए अपने पास से ही 2 रुपए होने का संकेत देकर जालपा ने कहा कि मुझसे ले लिए होते। इसी बीच चरणदास का नौकर रमानाथ से आभूषण के रुपए मांगने लगा, जिसके कारण पिताजी के सामने ऋण का राज खुल गया। दफ्तर जाते समय रमानाथ को जालपा ने 200 रुपये दिए। रमानाथ के पास 100 रुपये अपने थे और 200 रतन के यहाँ से मंगवाए थे। इस प्रकार दफ्तर के 800 में से 500 तो रमानाथ ने इकट्ठे कर लिए, परंतु शेष 300 का प्रबंध न हो सका। रमानाथ दफ्तर पहुंचते ही रमेश बाबू से मिला और उससे जेब से 300 के नोट गायब होने की बात कही। रमेश बाबू ने कहा, रुपए कल जमा करा देना वरना हथकड़ियाँ पड़ जाएंगी। रमानाथ शेष 300 रुपये के प्रबंध के लिए रतन से मिला, पर सफलता ना मिली। रतन के घर से निराश लौटते हुए उसने संकल्प लिया कि सारी स्थिति जालपा को बताकर उससे गहने मांगकर उन्हें गिरवी रखकर रुपए जमा कर लेगा। पर घर पहुंचते ही रमानाथ का दृढ़ संकल्प ढीला पड़ गया। उसने पहले ही की ही भांति रात को गहने चोरी कर लेने की सोची, पर उसके लिए भी साहस न हुआ। प्रातः काल उठकर वह रमेश बाबू के घर गया, पर वहां भी उससे सफलता नहीं मिली। मार्ग में उसने निश्चय किया कि वह जालपा को एक पत्र लिखकर सारी परिस्थिति से परिचित कराएगा और उसके गहनों की मांग करेगा। घर आकर रमानाथ ने पत्र लिखा, पर देने का साहस न हुआ। उधर जालपा ने कुछ रुपया निकालने के लिए रमानाथ की जेब में हाथ डाला तो वह पत्र उसके हाथ लग गया। रमानाथ ने पत्र छीनने का प्रयास किया, पर जालपा ने नहीं दिया। जालपा द्वारा पत्र को लिखे हुए देखकर रमानाथ ने लज्जा का अनुभव किया, क्योंकि वो पत्र पढ़ते ही जालपा को रमानाथ की वास्तविक स्थिति ज्ञात हो जाती। अतः वह तत्काल सीढ़ियों से उतरकर घर से बाहर चला गया और सीधा स्टेशन पहुंचकर कलकत्ता जाने वाली गाड़ी में बिना टिकट ही बैठ गया। उधर जालपा पत्र पढ़कर सब कुछ समझ जाती है और वह अपने गहने बेचकर म्यूनसिपालिटी में रुपए जमा करा देती है। गाड़ी में रमानाथ की की भेंट बूढ़े खटिक देवीदीन से हुई। रमानाथ की असहाय अवस्था देखकर उसने अपने यहाँ ठहरा लिया। कलकत्ते में उसकी सब्जी की दुकान थी, जिस पर प्रायः उसकी बुढ़िया काम करती थी। रमानाथ देवी दीन के घर ही रहने लगा, परंतु पुलिस के डर से वह दिन भर भी कहीं नहीं निकलता था। संध्या के समय वह एक वाचनालय में जाने लगा। एक दिन वाचनालय में दयानाथ द्वारा प्रकाशित एक विज्ञप्ति उसे पढ़ने को मिली, जिसमें रमानाथ को घर पहुंचाने पर 500 रुपये का इनाम देना लिखा था। एक दिन उसे अचानक रतन वाचनालय में दिखाई दी, पर वह उसे नहीं मिला। इस प्रकार 2 महीने बीत गए। सर्दी के मौसम में सेठ किरोड़ी मल की ओर से भिखमंगों की कंबल बांटे जा रहे थे। वह वहां पहुंचकर मुनीम के आग्रह पर वह भी एक कंबल ले आया, पर इस कार्य से उसकी जन्म जन्मांतर की संचित मर्यादा आहत होती। उसने निश्चय कर लिया कि वह सुनिश्चित रूप से कल काम की खोज में निकलेगा। दूसरे दिन रमानाथ ने गबन का हाल देवी दीन को बता दिया। पुलिस द्वारा पकड़े जाने की आशंका उसे सदैव बनी रही। देवी दीन भी पहले पुलिस से भयभीत हुआ, पर यह सोचकर कि रुपयों में बड़ा जोर है, उसने अपने भय पर विजय पा ली। देवी दीन ने रमानाथ को साथ लेकर घर जाने का विचार किया। रमानाथ पहले तैयार हो गया, पर बाद में मना कर दिया। उधर जालपा ने रमानाथ को ढूंढने के लिए शतरंज की एक पहेली छपवाई और उसका हल करने वाले को 50 रुपये का इनाम देने की घोषणा की। एक दिन पुस्तकालय से लौटते समय रमानाथ कुछ युवकों से इसी शतरंज की पहेली के संबंध में बातचीत करते देखा। उसने उस पहेली की नकल कर ली और उसका हल निकालकर देवी दीन के हाथ उस अखबार के दफ्तर भेजा जिसमें वह छपी थी। रमानाथ को उस हल पर 50 रुपये इनाम में मिले। इन रुपयों के द्वारा उसने देवी दीन की सहायता से एक चाय की दुकान खोल ली। धीरे धीरे उसके परिश्रम से दुकान चल पड़ी। पैसा हाथ में हो तो बिलास भी सूझता है। इसी बिलास के फेर में रमानाथ को बाहर निकलने पर विवश कर दिया। वह प्रारंभ से ही पुलिस के भय से छिप छिप कर सावधानी और सतर्कता से रहता था, लेकिन एक दिन जब वह ड्रामा देखकर लौट रहा था तो पुलिस वालों ने उसे व्यर्थ ही भय के कारण अपनी नज़रों से ओझल होते देखा। उसके इस संदेहास्पद आचरण के कारण पुलिस वालों ने उसे गिरफ्तार कर लिया और रमानाथ ने थाने में जाकर स्वयं ही म्युनिसिपालिटी के रुपए गबन करने की बात कह दी। पुलिस वालों ने टेलीफोन द्वारा इलाहाबाद पुलिस और म्युनिसिपालिटी से बात की तो उन्हें पता चला कि रमानाथ चुंगी में मुंशी जरूर था, पर उसने गबन नहीं किया। पुलिस वालों ने रमानाथ को यह ज्ञात नहीं होने दिया कि वह निर्दोष है, क्योंकि पुलिस ने उसे ऐसे समय में पाया जबकि उसे एक मुकदमे में गवाही देने के लिए पढ़े लिखे आदमी की आवश्यकता पड़ रही थी। पुलिस वालों ने देशभक्त क्रांतिकारियों पर झूठा मुकदमा बना रखा था। उन्होंने रमानाथ को उसमें वादा मुआफ गवाह बनकर क्रांतिकारियों के विरुद्ध अपना पढ़ाया हुआ बयान देने को कहा। रमानाथ पहले तो पुलिस की बात मानने को तैयार न हुआ, लेकिन बाद में जेल के जाने के भय तथा घुटने के मोह से पुलिस वालों की बात मानने को तैयार हो गया। देवीदीन और जग्गू ने रमानाथ को छुड़ाने का प्रयत्न भी किया, पर रमानाथ ने स्वयं ही कहा कि उसे जेल ना होगी, केवल एक मुकदमे में शहादत देनी होगी। जब तब देवी दीन व जग्गू उसे वहीं छोड़कर चले गए। रमानाथ ने पुलिस का पढ़ाया हुआ बयान अदालत में दे दिया, जिसके आधार पर क्रांतिकारियों को लंबी लंबी सजाएं हो गईं। रमानाथ के इस व्यवहार से देवी दीन उससे घृणा करने लगा। रमानाथ की गिरफ्तारी से पहले जालपा ने रतन की सलाह से शतरंज का एक नक्शा समाचार पत्रों में प्रकाशित करके घोषित किया कि उसे हल करने वाले को 50 रुपये का इनाम दिया जाएगा। रमानाथ ने नक्शा भरकर वह इनाम प्राप्त किया था, जिससे घर वालों को मालूम हो गया कि रमानाथ कलकत्ते में ही है। इसी आधार पर जालपा रमानाथ की खोज में कलकत्ता आई और प्रजामित्र समाचार पत्र, जिसमें शतरंज का नक्शा छपा था, के दफ्तर द्वारा रमानाथ का पता लगाकर देवी दीन के घर पहुंच गई। जालपा को यह जानकर बहुत दुख हुआ कि रमानाथ एक झूठे मुकदमे में पुलिस का मुखबिर बन गया है। वह देवी दीन को साथ लेकर रमानाथ का बंगला देखने गई, जहां पुलिस ने उसे ठहराया था। वहां पहुंचने पर उसे ज्ञात हुआ कि रमानाथ 15 दिनों के लिए वह स्थान देखने गया है जहां वारदात हुई थी। रमानाथ के लौटते समय जालपा ने उसे मोटर में बैठे देख लिया। उसने निश्चय कर लिया कि या तो रमानाथ हाईकोर्ट में बयान बदलवा दूंगी या मैं स्वयं अदालत में जाकर सारी घटनाओं को सच सच बता दूंगी। जालपा ने रमानाथ के नाम उसी रात एक पत्र लिखकर बड़ी कठिनता से उसके पास पहुंचाया। रमानाथ रात को चुपके से निकलकर देवी दीन के घर आया और जालपा से मिला। जालपा ने उसे सारी स्थिति से परिचित कराकर उसे अपना बयान बदलने को बाध्य किया, यानी कि मजबूर किया। रमानाथ पहले तो तैयार नहीं हुआ, पर जालपा के समझाने बुझाने के बाद वह जज के सामने अपना बयान बदलने को तैयार हो गया। किंतु पुलिस अफसरों के धमकाने और उसे बढ़िया नौकरी दिलाने के लालच में जालपा के प्रयत्नों पर पानी फिर गया और पुनः क्रांतिकारियों के विरुद्ध गवाही देने के लिए तैयार हो गया। इसी बीच रतन अपने बूढ़े पति की बीमारी का इलाज कराने के लिए कलकत्ता आई। वकील साहब मृत्युशैया पर लेटे जाने पड़ने लगे, पर रतन को आश्वासन दिलाते रहे कि वे ठीक होते जा रहे हैं। उन्होंने रतन को एक दिन रमानाथ का पता लगाने के लिए भेजा, पर पता न लगा सके। इसी बीच रतन के वृद्ध पति की मृत्यु हो गई। दाह क्रिया के लिए उनके भतीजे मती भूषण को बुलाया गया। मती भूषण रतन को लेकर घर पहुंचा और धीरे धीरे वकील साहब का सारा लेन देन अपने हाथों में ले लिया। मणिभूषण ने बंगला और मोटर बेच दी और रतन के लिए 15,000 रुपये का मकान किराए पर ले लिया और दिया। रतन क्रोध के आवेश में बिना कुछ सामान लिए जालपा के घर की ओर चली। रमानाथ ने पुलिस के प्रभाव आकर क्रांतिकारियों के विरुद्ध गवाही दे दी। जालपा भी रमानाथ का बयान सुनने आई और वह बयान न बदलने के कारण कोर्ट से लौटते समय रमानाथ को मन ही मन कोसने लगी। मुकदमे का निर्णय हो गया और उसके गवाही के कारण स्कूल मास्टर दिनेश को फांसी की सजा मिली और शेष क्रांतिकारियों को कारावास। जालपा को जब मुकदमे का फैसला ज्ञात हुआ, उसका हृदय कंपित हो उठा। वह यह सोचकर कांप रह उठी कि रमानाथ के कारण एक व्यक्ति को फांसी हो गई और अन्य को कारावास। उसने देवी दीन को दिनेश के घर का पता लगाने के लिए भेजा। क्रांतिकारियों को सजा हो जाने के बाद रमानाथ ने मन ही मन अपनी प्रति ग्लानि का उत्पन्न हो गई। एक बार पुलिस से मिले आभूषणों को लेकर जालपा के पास आया और जालपा ने उन्हें घृणा के साथ ठुकरा दिया और बुरी तरह फटकारा। रमानाथ देवी दीन के घर लौट आया और इस निष्कर्ष पर पहुंचा कि उसने जज साहब के सामने जाकर सारी पोल खोल देनी चाहिए, पर वह जज साहब के बंगले पहुंचकर भी लौट आया।
वह जज साहब से कहने का साहस न कर पाया। वस्तुतः रमानाथ पुलिस वालों के व्यवहार से उब चुका था और उसने उनके सामने बेढंग व्यवहार किया, किंतु पुलिस वालों को यह समझते देर नहीं लगी कि रमानाथ का यह परिवर्तित व्यवहार उसकी पत्नी जालपा के कारण है। अतः पुलिस वालों ने यह कहकर जालपा प्राउड लेडी प्रतीत होती है कि कुछ मिजाज पुरसी करने की जरूरत होगी, रमानाथ को भयभीत कर दिया। उधर जालपा अपने पति के कार्य के पश्चात स्वरूप दिनेश की बूढ़ी माता की सेवा करने लगी। रमानाथ को काबू में करके पुलिस वाले निश्चिंत हो गए। उनका केस पक्का हो चुका था। फिर भी वे रमानाथ को हाई कोर्ट के फैसले तक छोड़ना नहीं चाहते थे। पुलिस वालों ने रमानाथ को फंसाए रखने के लिए उस पर शराब और सुंदरी का जादू डाला। वैसे जोहरा को पुलिस वालों ने रमानाथ के चंगुल में फंसाए रखने को कहा। रमानाथ वैसे जोहरा से प्रेमालाप होने पर धीरे धीरे जालपा को भुलाने का प्रयत्न करने लगा। एक दिन वह पुलिस अफसर के साथ मोटर पर घूमने जा रहा था कि मार्ग में जाते हुए दीन मनील जालपा को देखा। उसका हृदय जालपा को ही जाने के लिए तड़प उठा। वह सोचने लगा कि वह कहीं देवी दीन ने जालपा को निकाल तो नहीं दिया। इस रहस्य का पता लगाने के लिए उसने जोहरा की सहायता ली और जालपा का पता लगाने के लिए कहा। जोहरा भी रमानाथ से प्रेम करने लगी थी, अतः वह उसकी बात को अस्वीकार न कर सकी। जालपा का पता लगाकर वह 8 दिन बाद लौटी। इसी बीच रमानाथ उसकी प्रतीक्षा करते परेशान हो गया। जोहरा ने जालपा से अपने मिलने की घटना सुनाई और बताया कि वह फांसी लगाने वाले दिनेश के घर वालों की सेवा में लगी है। जोहरा स्वयं उसके जालपा के त्याग से इतनी प्रभावित हुई कि उसने भी सादा रहन सहन अपना लिया। रमानाथ भी जालपा के त्याग की कहानी से बहुत प्रभावित हुआ। दरोगा से 1 घंटे की छुट्टी लेकर जालपा देवीदीन और जग्गू से मिलने लगा। उसने जालपा से वादा किया कि इस बार निश्चय ही सारे रहस्य का भांडा फोड़ देगा। लौटते समय वह जज के बंगले पर पहुंचा। रमानाथ ने इस बार साहस करके जज साहब को सारी सत्य घटनाओं से परिचित करवा दिया। इस सत्य के उद्घाटन के अंतर कोर्ट में फिर मुकदमा सुनाया गया और रमानाथ के बयान बदलने पर सारे कैदी रिहा कर दिए गए। यह देखकर पुलिस वाले रमानाथ के पीछे पड़ गए। उन्होंने उस पर झूठी गवाही देने के अपराध में दंडित करने के लिए मुकदमा चलाया, लेकिन रमानाथ ने जज की सहानुभूति प्राप्त कर ली और उसे मुक्त कर दिया गया। कलकत्ता के षड्यंत्र से मुक्ति प्राप्त करके रमानाथ अपने परिवार और रतन जोहरा व देवी दीन के साथ प्रयाग के गांव में बस गया। वे लोग अपने परिश्रम से खेती करके आजीविका चलाकर परोपकार करने लगे। समय व्यतीत होता गया और एक दिन रतन को इस देह मुक्ति से मुक्ति मिल गई, यानी कि रतन की भी मृत्यु हो गई। जोहरा भी कुछ समय उपरांत गंगा में डूबते हुए एक बच्चे और स्त्री को बचाने के फलस्वरूप गंगा में डूब गई। इस प्रकार रमानाथ बीते दिनों की कटु स्मृति के लिए अपना जीवन यापन करने लगा। तो यहाँ पे देखिए, गबन के कारण रमानाथ को कितनी परेशानियाँ झेलनी पड़ी और एक झूठ के कारण उसके पूरे परिवार को ही, उसके परिवार और उसकी पत्नी को कितनी परेशानियाँ झेलनी पड़ी। और इस गबन का उद्देश्य क्या था? gaban Premchand रचित उपन्यास है। निर्मला के बाद gaban Premchand का दूसरा यथार्थवादी उपन्यास है। कहना चाहिए कि उनके विकास की अगली कड़ी है। गबन का मूल्य विषय था महिलाओं के का पति के जीवन पर प्रभाव। gaban Premchand के विशेष चिंताकुल विषय से संबंधित उपन्यास है। यह विषय है गहनों के प्रति पत्नी का लगाव का पति के जीवन पर प्रभाव। गबन में टूटते मूल्य के अंधेरों में भटकते मध्य वर्ग का वास्तविक चित्रण किया गया है। तो फिलहाल के लिए इतना ही। ये गबन का पूरा आपका उपन्यास था ये। तो ये आएगा कि गबन की कथा वस्तु लिखिए, तो आप ऐसे को अपने ही लैंग्वेज में लिख सकते हैं। मैंने पूरा चैप्टर पढ़ा दिया आपको, तो फिलहाल के लिए हम इसको यहीं पे समाप्त करते हैं। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद।